अरे कालू कौवे मेरे दोस्त, हमें छोड़कर क्यों जा रहे हो?
यार सच बताऊं दोस्तों तो मैं इस कौवों की बस्ती में रह रहकर बहुत ज्यादा थक गया हूँ, इसीलिए मैं पड़ोस वाले मिट्टू महाराज के जंगल जा रहा हूँ।
अच्छा, वे जंगल तो बहुत बड़ा है, उस जंगल में तो तरह तरह के पक्षी रहते हैं। कालू कौवे, तुम्हारा भी उस जंगल में जल्दी दिल लग जाएगा।
कालू कौवा बचपन से इस जंगल में रहता था जहाँ सिर्फ कौवे ही कौवे रहते थे और कालू कौवे ने कभी किसी दूसरे पक्षी को देखा भी नहीं था। इसीलिए कालू कौवा अब हमेशा हमेशा के लिए मिठू महाराज के जंगल चला जाता है।
बस अब मैं उस बड़े से जंगल में जाकर कोई अच्छी सी नौकरी करूंगा और बहुत सारे पैसे कमाऊंगा।
थोड़ी देर में कालू कौवा खुशी खुशी मिठू महाराज के जंगल में पहुंच जाता है।
हम्म, अरे वाह, ये जंगल तो बहुत सुंदर है। हर पेड़ पर किसी न किसी पक्षी के कितने सुंदर सुंदर घर बने हुए हैं।
कौवे भाई, आपको तो इस जंगल में पहली बार देखा, लगता है आप इस जंगल में नए आए हो ना?
हाँ, मैं इस जंगल में नया आया हूँ। मैं इस जंगल में कोई अच्छी सी नौकरी करूँगा।
कौवे भाई, ये तो आपने बहुत अच्छा सोचा। आप एक काम करना, हमारे जंगल में एक उल्लू सेठ रहते हैं, आप उनके पास चले जाना, आपको देखना बहुत अच्छी नौकरी मिल जाएगी।
इतना कहकर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
वैसे कहना पड़ेगा, ये चिड़िया कितनी सुंदर है, कितना सुंदर पीला रंग है इसका, दूर से ही चमक रही है। और एक मेरा रंग है बिल्कुल काला दबा हुआ। काश के मेरे पास भी मीनू चिड़िया जैसा पीला रंग होता।
मीनू चिड़िया के रंग को देखकर कालू कौवा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। फिर अगले दिन कालू कौवा एक पीले रंग का डिब्बा खरीद कर लाता है।
अब देखना, मैं भी उस चिड़िया की तरह बहुत सुंदर दिखाई दूंगा।
फिर कालू कौवा अपने एक पर पर पीला रंग करने लगता है और बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है।
हाय रे, कितना सुंदर पर लग रहा है मेरा, बिल्कुल उस चिड़िया जैसा।
फिर कालू कौवा खुशी खुशी उल्लू सेठ के पास नौकरी मांगने जाता है।
क्या आप ही हैं उल्लू सेठ?
हाँ, मैं ही उल्लू सेठ हूँ, परंतु कौवे, तुम्हारे एक पर पर ये पीला रंग किसने कर दिया?
ये पीला रंग किसी ने नहीं किया, बल्कि मैंने खुद किया है। बहुत ज्यादा सुंदर लगता हूँ अब मैं।
क्या कहा?
हाँ हाँ मुझे बताया था मीनू चिड़िया ने। अच्छा ठीक है कौवे, तुम मेरे खेत में कल से काम पर आ जाना, मैं तुम्हें महीने के आखिर में तुम्हारी पगार दे दूँगा।
फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है, पर कालू कौवा अब उल्लू सेठ को देखकर थोड़ा हैरान था।
वैसे रंग तो उस उल्लू सेठ के पास भी बहुत बढ़िया है, मेरे पास भी ऐसा ही रंग होना चाहिए ताकि मैं भी बहुत ज्यादा सुंदर दिखूं।
बस फिर क्या था, कालू कौवा अपनी पूंछ पर भी उल्लू सेठ जैसा रंग कर देता है।
अरे वाह, <laughs> अरे कालू, तेरे रंग और तेरी सुंदरता में तो आहिस्ता आहिस्ता इजाफा होता जा रहा है।
अगले दिन सुबह कालू कौवा उल्लू सेठ के खेत में काम पर आ जाता है।
<laughs> अरे कैसे कौवे हो तुम, तुम्हारे ऊपर तो अलग अलग रंग हैं।
ओए कबूतर, मुझसे ज्यादा जलना मत, तुम्हारे पास तो बस एक ये सफेद ही रंग है, मेरे पास तो देखो कितने सुंदर सुंदर रंग हैं।
ओए कौवे, ज्यादा बातें मत करो, उल्लू सेठ ने देख लिया तो पगार काट लेंगे हमारी।
कालू कौवा और कबूतर फिर अपने अपने काम में लग जाते हैं। रात हो जाती है, कालू कौवा अपने घोंसले में आकर बस कबूतर के बारे में ही सोच रहा था।
वैसे मैं जो भी कहूँ, पर उस कबूतर का कितना सुंदर रंग है, बिल्कुल सफेद, और मैं पूरा काला। न जाने मुझे इतना बेकार रंग क्यों मिल गया।
कालू कौवा अब पक्षियों के जंगल में आकर अपने इस काले रंग को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था।
बस मैं भी कबूतर की तरह ही बहुत ज्यादा सुंदर दिखना चाहता हूँ। बस मैं कल सुबह ही जाकर कबूतर जैसा सफेद रंग ले आऊंगा।
बस फिर सुबह होते ही कालू कौवा अपने दूसरे पर पर भी पूरा सफेद रंग कर लेता है। अब तो कालू कौवा खुद को सबसे ज्यादा सुंदर पक्षी समझ रहा था और अब वे खुशी-खुशी उल्लू सेठ के खेत में काम करने जा रहा था। प्यारे दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आगे कालू कौवे ने और क्या-क्या किया तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, तो जैसे आप सबने इस कहानी के पहले भाग में देखा था कि जंगल में एक कुआं था जो पूरी तरह से सूख गया था। फिर एक दिन राजू कौवा गलती से उस कुएं के अंदर गिर गया था, पर मीनू चिड़िया जल्दी से उस कुएं में एक बड़ी सी रस्सी डालकर राजू कौवे को बाहर निकाल लेती है।
Meeno Chidiya, ये कुआं तो बड़ा ही खतरनाक है। मैं तो कहता हूँ कि आज के बाद कोई भी पक्षी इस कुएं के पास भी ना आए।
राजू कौवे को कुएं से निकालकर वे सब पक्षी वहां से चले जाते हैं।
महाराज महाराज, आपको पता भी है, वे जंगल के पक्षी बड़े आराम से इतने अच्छे हरे भरे जंगल में रह रहे हैं और हम उल्लू होकर यहाँ पहाड़ों में बस गए हैं। यहाँ तो कितनी ठंड बढ़ गई है। उल्लू महाराज, हमें कुछ करना चाहिए अब।
तुम ठीक कह रहे हो, उन दुष्ट पक्षियों ने तो हमसे हमारा सब कुछ छीन लिया, परंतु मेरा नाम भी उल्लू महाराज है। मैं उन दुष्ट पक्षियों को उस जंगल से निकलवा कर ही रहूँगा। उस जंगल में सिर्फ़ हम उल्लुओं का हक है।
उल्लू महाराज, मेरे पास एक बहुत बढ़िया उपाय है, जिससे हम उन पक्षियों को उस जंगल से आसानी से निकलवा सकते हैं। उपाय ये है कि क्यों ना हम जंगल के सब पक्षियों को जान से मार दें, ना रहेंगे पक्षी और ना ही कोई हमें तंग करने वाला होगा। और फिर पक्षियों के मरते ही पूरा जंगल हम उल्लुओं का हो जाएगा। पूरे जंगल में सिर्फ़ उल्लू ही उल्लू होंगे।
हम्म मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रहा था और मेरे पास तो काफ़ी सारे बॉम्ब हैं। बस हमें किसी तरह पक्षियों से छुपाकर वे सारे बॉम्ब जंगल में ले जाने होंगे और फिर हम छुपके छुपके वे सारे बॉम्ब पक्षियों के घरों में डाल देंगे और फिर बॉम्ब फटते ही जंगल के सारे पक्षी मर जाएँगे और फिर वे जंगल हो जाएगा हमारा।
तो चले महाराज, हमें अभी के अभी सारे बॉम्ब लेकर पक्षियों के जंगल की तरफ़ निकलना चाहिए।
वे सारे उल्लू प्लान के मुताबिक बोरियों में काफ़ी सारे बॉम्ब भर भर कर पक्षियों के जंगल में ले जाते हैं। काफ़ी देर के बाद वे सारे उल्लू मिट्ठू महाराज के जंगल में पहुँच जाते हैं। अब तो रात काफ़ी हो रही थी। जंगल के सब पक्षी आराम से अपने अपने घरों में सो रहे थे। उल्लू महाराज, रात काफ़ी हो गई है और हम थक भी काफ़ी गए हैं। मैं तो कहता हूँ, अभी हम थोड़ा आराम कर लेते हैं। फिर कल सुबह जल्दी उठकर हम ये सारे बॉम्ब पक्षियों के घरों में डाल देंगे और फिर पक्षियों का काम तमाम हो जाएगा।
हाँ ये ठीक है, पर अभी हमें कहीं छुपना होगा, कहीं कहीं कोई हमें देख ना ले यहाँ पर।
मुझे पता है उल्लू महाराज कि हमें कहाँ छुपना है। इस जंगल में एक सूखा कुआँ है, हम सब जाकर उसी कुएँ के अंदर छुप जाते हैं। फिर वे सारे उल्लू छुपने के लिए उस सूखे कुएँ के पास चले जाते हैं और वे उल्लू वहाँ आकर एक एक करके उस कुएँ के अंदर कूद रहे थे। पर अभी तक Meeno Chidiya जाग रही थी और वे उल्लुओं की ये हरकत देख लेती है।
हाय रे, इतने सारे उल्लू। और और ये बोरियों में क्या है जो ये उल्लू कुएँ में डाल रहे हैं? ज़रूर इन बोरियों में हथियार होंगे ताकि ये हम पर हमला कर सकें। ये उल्लू कितने ज़्यादा बुरे हैं, ये तो हमें कभी खुश देख ही नहीं सकते। पर मैं क्या करूँ अब, मैं इन जालिम उल्लुओं से अपने जंगल के पक्षियों को कैसे बचाऊं?
यही सब सोचते सोचते Meeno Chidiya अपने घर चली जाती है।
और घर पर आकर भी मीनू चिड़िया बस पूरी रात उन उल्लुओं के बारे में ही सोच रही थी।
अगर मैंने पक्षियों को उल्लुओं के बारे में सब बता दिया तो कहीं पक्षी डर डर कर इस जंगल को छोड़कर न चले जाएं। और अगर सब पक्षी जंगल छोड़कर चले गए तो तो उल्लुओं की जीत हो जाएगी। नहीं नहीं, मैं उल्लुओं को जंगल पर कब्जा करने नहीं दूंगी। मुझे तो उन उल्लुओं को सबक सिखाना ही होगा।
मीनू चिड़िया बस पूरी रात उन उल्लुओं को सबक सिखाने के बारे में कोई उपाय सोचने लगती है।
हम्म, ये उल्लू हम पर हमला करने आए थे ना, अब मैं बताऊंगी इन्हें कि पक्षियों से पंगा लेने का क्या अंजाम होता है।
फिर मीनू चिड़िया अपने उपाय के मुताबिक सब पक्षियों को फौरन से जमा कर लेती है। अरे क्या हुआ मीनू चिड़िया, अभी तो ठीक से सूरज भी नहीं निकला और तुमने हमें जगाकर यहाँ क्यों बुला लिया है?
मुझे माफ करना पक्षियों, परंतु उस सूखे कुएं की वजह से मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ कि कहीं कोई गलती से पक्षी उस कुएं के अंदर न गिर जाए। आप सबको तो पता है ना कि राजू कौवा पहले ही उस कुएं में गिर गया था। वो तो अच्छा हुआ कि उसकी जान बच गई, पर यह जरूरी नहीं कि दोबारा कोई पक्षी उस कुएं में गिरे और उसकी जान बच जाए।
हाँ मीनू चिड़िया, वैसे तुम ठीक कह रही हो, उस कुएं की वजह से तो मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरी तो छोटी सी बेटी है, अगर उसको कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगी फिर? हाँ हाँ, हमें कोई ना कोई तो बंदोबस्त करना ही होगा, क्योंकि हमारे जंगल में काफ़ी छोटे छोटे बच्चे हैं, हम और कोई खतरा नहीं ले सकते।
पक्षियों, मेरे पास एक बहुत बढ़िया उपाय है, पर मुझे आप सबकी मदद की जरूरत है। हम पहाड़ों की तरफ जाकर बड़े-बड़े पत्थर लेकर आते हैं और उन पत्थरों से उस कुएं को पूरी तरह से भर देते हैं ताकि खतरा ही खत्म हो जाए।
हाँ मीनू चिड़िया, ऐसा ही करते हैं। वे कुआं तो अब हमारे किसी काम का नहीं, उसे पत्थर से भर देने में ही हमारी भलाई है। फिर वे सारे पक्षी पहाड़ों की तरफ बड़े-बड़े पत्थर लेने चले जाते हैं। वे पक्षी काफी मेहनत से बड़े-बड़े पत्थर लाकर उस कुएं में डालने लगते हैं। वे बड़े-बड़े पत्थर उल्लुओं पर आ गिरते हैं, जिस कारण वे सब उल्लू उन्हीं पत्थरों के अंदर दबकर मर जाते हैं। और इस तरह मीनू चिड़िया की वजह से आज सब पक्षियों को उल्लुओं से छुटकारा मिल गया था। सूखे का मौसम चल रहा था, जिस कारण पक्षियों के लिए भोजन ढूंढना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। अब सब पक्षी बहुत ज़्यादा ही परेशान थे। ना जाने ये सूखे का मौसम आता ही क्यों है, हम पक्षियों को हमेशा परेशान ही किया है इसने। मैं तो तंग आ गया हूँ सूखे के मौसम से।
ऐसा नहीं कहते, सारे मौसम ही अच्छे होते हैं। तुम खुद सोचो जरा, अगर सूखे का मौसम न आए तो पेड़ पौधों से पुराने पत्ते नहीं झड़ेंगे, तो हमें नए फूल, फल और सब्जियां कहाँ से मिलेंगी?
हम्म मीनू चिड़िया, तुम ठीक ही कह रही हो, परंतु अब तो जैसे हमारे जंगल में भोजन खत्म ही हो गया है। न जाने हम पक्षियों को भोजन अब कहाँ से मिलेगा। सारे ही पक्षी ये सोच सोच कर बहुत ज़्यादा ही परेशान हो रहे थे।
अगले दिन भी सब पक्षी जंगल में भोजन ढूँढने निकल जाते हैं। काफ़ी देर के बाद पक्षियों को थोड़ा थोड़ा भोजन मिल जाता है।
कितनी देर से भोजन ढूंढ रहे थे, परंतु देखो तो ये इतने से चावलों के दाने मिले हैं। ये चावलों के दाने तो मेरा नन्हा तोता ही खा जाएगा और मुझे और तोती को आज भी भूखा ही सोना पड़ेगा। हाँ देखो तो मुझे भी ये थोड़ी सी दाल ही मिली है। तुम सब परेशान ही क्यों होते हो? मेरे दिमाग में एक बहुत बढ़िया उपाय आया है, जिससे हम सब पक्षी आराम से भोजन कर लेंगे और कोई भी भूखा नहीं सोएगा। अच्छा वो क्या मीनू चिड़िया, जल्दी बताओ, वो क्या उपाय है? देखो पक्षियों, हमारे पास कुछ चावल और कुछ दालें हैं। अगर हम इन सबको मिलाकर खिचड़ी बना लें तो हम सब पक्षी आराम से खिचड़ी खा सकेंगे और कोई भी पक्षी भूखा नहीं सोएगा। हाँ भाई, ये बात तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। हम ये सारा कुछ मिलाकर खिचड़ी बना लेते हैं और आराम से बैठकर सब पक्षी खिचड़ी खाते हैं। पक्षियों, हमें आग जलानी होगी, कोई लकड़ियाँ लेकर आ जाओ। हाँ बुलबुल बहन, मैं लकड़ियाँ लेकर आता हूँ अभी।
कबूतर लकड़ियाँ लेने चला जाता है। लकड़ियाँ आते ही मीनू चिड़िया एक हांडी में दाल चावल डालकर खिचड़ी बनाना शुरू कर देती है।
Meeno Chidiya, अब सब्र नहीं होता, जल्दी से खिचड़ी बना लो, हम सबको बहुत भूख लगी है। कबूतर, अभी तो खिचड़ी बनने में बहुत समय लगेगा। पक्षियों, आप सब इस गर्मी में आग के सामने ना खड़े रहो, अपने अपने घर चले जाएँ आप सब। जब खिचड़ी पककर तैयार हो जाएगी तो मैं तुम सबको बुला लूँगी यहाँ पर। ठीक है Meeno Chidiya, हम सब घर पर जाकर थोड़ा आराम ही कर लेते हैं। खिचड़ी बनते ही तुम जल्दी से हमें बुला लेना।
सारे पक्षी अपने अपने घरों पर आराम करने चले जाते हैं।
Meeno Chidiya, मैं नहीं जा रहा, मैं यहाँ पर रुककर तुम्हारी मदद करने वाला हूँ। अच्छा ठीक है कालू कौवे, बस ये जल्दी से खिचड़ी बन जाए ताकि सब पक्षी अपना पेट भर सकें। ओहो, मुझे तो प्यास लग गई कालू कौवे, मैं अभी नदी से पानी पीकर आती हूँ, तुम यहीं पर बैठना आराम से।
ये कहकर Meeno Chidiya नदी के पास पानी पीने चली जाती है।
वाह वाह, क्या सुगंध आ रही है इस खिचड़ी में से, बहुत मज़े की लगती है। चलो चलो, थोड़ी सी खिचड़ी खाकर देखता हूँ कि कैसी बनी है ये खिचड़ी। बल्कि नहीं, जब खिचड़ी पककर तैयार हो जाएगी तो सब पक्षियों के साथ ही खाऊँगा। अगर मैंने थोड़ी सी खिचड़ी खा ली तो मुझसे रुका नहीं जाएगा और मैं सारी ही खिचड़ी खा जाऊँगा।
उस जंगल में एक कौवा दूसरे जंगल से किसी काम से आया होता है, पर उसे तो बहुत ज़्यादा भूख लग जाती है और इस जंगल में भोजन तो उसे कहीं मिल नहीं रहा था, जिस कारण वे कौवा काफ़ी ज़्यादा परेशान था।
मैं कहाँ आ गया इस जंगल में काम के लिए? मुझे क्या पता था कि इस जंगल में भोजन ही नहीं होगा। कितनी जोरों से भूख लगी है मुझे, मैं क्या खाऊं अब भोजन?
तभी उस कौवे को गरम गरम खिचड़ी की सुगंध आने लगती है।
हम्म, वाह भाई, क्या सुगंध आ रही है। ये सुगंध तो मुझे खिचड़ी की लगती है। लगता है आसपास में कहीं खिचड़ी बनाई जा रही है।
वे कौवा खिचड़ी की सुगंध सूंघते सूंघते कालू कौवे के पास चला जाता है।
अच्छा तो ये कौवा बना रहा है ये खिचड़ी। कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। दिल तो चाह रहा है ये सारी ही खिचड़ी खा जाऊँ। परंतु ये कौवा तो मुझे बहुत ज़्यादा चालाक लगता है। ये मुझे ऐसे अपनी खिचड़ी खाने नहीं देगा। लगता है इसे बेवकूफ़ बनाना होगा मुझे। कौवे, तुम यहाँ बैठे क्या कर रहे हो? नदी के पास तो मिट्टू महाराज पक्षियों को मीठे मीठे आम बांट रहे हैं। जाओ जाओ, तुम भी जाकर वे मीठे मीठे आम ले लो। क्या मिट्टू महाराज मीठे मीठे आम बांट रहे हैं? मुझे भी चाहिए आम, मैं अभी जाता हूँ।
मीठे मीठे आमों का सुनकर कालू कौवा फ़ौरन नदी के पास चला जाता है।
चलो भाई, इस कौवे को तो बना दिया मैंने बेवकूफ़। अब जल्दी से ये गरम गरम खिचड़ी खा लेता हूँ, कहीं इससे पहले यहाँ पर कौवा ना आ जाए।
वे कौवा जरा सा भी नहीं रुकता और जल्दी जल्दी वे गरम गरम ही खिचड़ी खाने लगता है।
खा जाऊँगा भाई, खा जाऊँगा, सारी खिचड़ी खा जाऊँगा, बहुत मज़े की खिचड़ी है ये। मज़ा आ गया, क्या खिचड़ी बनाई थी, सारी ही खिचड़ी खा गया मैं तो। चलो चलो, अब यहाँ से भाग चलता हूँ, अगर कौवा वापस आ गया तो मेरी तो खैर नहीं फिर।
पक्षियों की सारी खिचड़ी खाकर वे कौवा वहाँ से भाग जाता है। थोड़ी देर बाद जब कालू कौवा वहाँ पर आता है तो वे तो ये सब कुछ देखकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है।
नहीं, जिसका डर था वही हुआ। मतलब उस चलाक कौवे ने मुझे बेवकूफ़ बनाकर ये सारी खिचड़ी खा ली। ये क्या हो गया? अब मैं पक्षियों को क्या जवाब दूँगा? पक्षी तो यही समझेंगे कि मैंने सारी खिचड़ी खा ली है।
तभी ही वहाँ पर Meeno Chidiya सारे पक्षियों को लेकर आ जाती है।
हाय रे कालू कौवे, खिचड़ी कहाँ है? हमारी खिचड़ी कहाँ चली गई? वो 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 Meeno Chidiya, खिचड़ी तो एक कौवा खा गया हमारी। कौवा खा गया? कौन कौवा खा गया? कहीं कालू कौवे, हमारी खिचड़ी तुमने ही तो नहीं खा ली ना? नहीं नहीं, मैंने नहीं खाई खिचड़ी Meeno Chidiya. मैं बताता हूँ कि ये सब कुछ कैसे हुआ।
कालू कौवा सारी बात पक्षियों को विस्तार से बताता है।
मैं नहीं मानती तुम्हारी बात, ये कालू कौवा झूठ कह रहा है। पक्षियों, इस कालू कौवे ने ही हमारी सारी खिचड़ी खा ली है और ये अब हमें पागल बना रहा है। कालू कौवे, सच सच बताओ, हमारी खिचड़ी तुमने ही खाई है ना? अरे पक्षियों, पूछ क्या रहे हो इसे? हमारी खिचड़ी इसी ने खाई है। पक्षियों, अब हम इसे नहीं छोड़ेंगे। सब पक्षियों, मारो इसे।
सारे पक्षी बहुत ही भूखे थे और भूख के कारण गुस्से में सब पक्षी कालू कौवे को बहुत बुरी तरह से मारते हैं। परंतु Meeno Chidiya बहुत रहमदिल थी, वे कालू कौवे को नहीं मारती, बल्कि वे तो पक्षियों को रोके ही जा रही थी। कालू कौवे की खूब पिटाई करके सारे पक्षी वहाँ से चले जाते हैं और कालू कौवा भी पक्षियों से पिटकर अपने घर में आ जाता है।
बहुत मारा, बहुत मारा मुझे पक्षियों ने। इन जालिम पक्षियों ने मुझे बहुत मारा रानी। कालू जी, आपने ऐसा क्या कर दिया अब जो पक्षियों ने आपको फिर से मारा?
कालू कौवा रानी कौवी को भी खिचड़ी वाली सारी बात बताता है।
अब तुम ही बताओ रानी, क्या इसमें मेरी कोई गलती है? उन जालिम पक्षियों ने मेरी एक ना सुनी और मुझे बहुत बुरी तरह से मारा। अरे रे, ये तो आपके साथ बहुत बुरा किया उन पक्षियों ने। मैं तो कब से खिचड़ी का इंतज़ार कर रही थी, कब से सोच रही थी कि आप गर्मा गर्म खिचड़ी लाएँगे और मैं अपना पेट भरूँगी। पक्षियों, एक खिचड़ी का ही आसरा था, वो भी कालू कौवा खा गया। मैं तो कहता हूँ, जब तक इस जंगल में सूखा खत्म नहीं होता, हम दूसरे जंगल में जाकर रहते हैं। कम से कम वहाँ पर हमें भोजन तो मिलेगा। चलो पक्षियों, हम सब इस जंगल को कुछ समय के लिए छोड़कर चले जाते हैं।
तोते की बात मानकर सारे पक्षी कुछ समय के लिए दूसरे जंगल चले जाते हैं।
रानी, दो दिन गुजर गए, परंतु मैंने तो भोजन ही नहीं खाया। बहुत भूख लग रही है मुझे, अब क्या करें हम? हाँ हाँ मुझे पता है, इसीलिए आज हम भोजन करने दूसरे जंगल मेरी दोस्त के पास जा रहे हैं। देखना कालू जी, सोनी कवि ने हमारे लिए बहुत मज़े का भोजन बनाकर रखा हुआ होगा। चले ना, जल्दी से चलते हैं दूसरे जंगल।
कालू कौवा और रानी कौवी भोजन करने रानी कौवी की दोस्त सोनी कौवी के पास दूसरे जंगल चले जाते हैं।
अरे आओ आओ रानी कवि, कालू कवि, कब से इंतज़ार कर रही थी, कहाँ रह गए थे तुम दोनों? मैंने भोजन बस तैयार रखा है, मैं अभी लेकर आती हूँ। हाँ हाँ कवि बहन, जल्दी से भोजन ले आओ, अब रहा नहीं जाता। अच्छा सोनी, तुम्हारे पति कहाँ हैं? काम पर गए हैं क्या? अरे नहीं नहीं, वो तो बस आप दोनों के लिए फल लेने गए हैं, बस आते ही होंगे।
सोनी कौवी कालू कौवे और रानी कौवी को भोजन देती है और वे दोनों पेट भर के भोजन खाते हैं। थोड़ी ही देर में सोनी कौवी का पति बबलू कौवा वहाँ पर आता है। कालू कौवा तो बबलू कौवे को देखकर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है।
अरे ये तो वही कौवा है जिसने सारी खिचड़ी खा ली थी, जिसकी वजह से मुझे पक्षियों से बहुत मार खानी पड़ी थी। इस कौवे को तो मैं छोड़ूँगा नहीं। कौवे भाई, आपको तो कहीं देखा हुआ लग रहा है। हाँ याद आया, आप तो हमारे जंगल में आए थे ना? नहीं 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 कौवे भाई, मैं तो आपके जंगल में कभी गया ही नहीं। शायद आपने मेरे जैसे किसी और पक्षी को देखा होगा। हाँ, मैंने शायद किसी और को ही देखा होगा। कौवे भाई, मुझे आपसे एक बहुत जरूरी बात करनी है, आप जरा घर से बाहर चलो, मैं आपको बताता हूँ। अरे भाई, घर से बाहर जाने की क्या जरूरत है, जो बोला है आप यहीं बोलो। अरे चले जाइए ना, शायद कौवे भाई को कोई जरूरी काम होगा आपसे। हाँ हाँ चलो चलो, बहुत जरूरी काम है तुमसे मुझे।
कालू कौवा बबलू कौवे को लेकर घर से बाहर आता है और वे कालू कौवा तो गुस्से में बबलू कौवे को बहुत बुरी तरह से मारने लगता है।
मुझे माफ कर दो कालू कौवे, माफ कर दो मुझे, मुझे बहुत भूख लगी थी, इसीलिए बस मैंने वे गरम गरम खिचड़ी खा ली थी। हाँ हाँ माफ किया मैंने तुम्हें, पर हाँ आगे से ऐसा कभी मत करना।
बस फिर कालू कौवा रानी कौवी को लेकर वहाँ से चला जाता है और अब रानी कौवी और कालू कौवा भी उसी हरे भरे जंगल में रहने लगे थे। दोस्तों, आप सबको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहता है।